यहाँ पे Nifty का चार्ट आपके सामने है और आपको ध्यान होगा बहुत पहले आ, जब नया ऑल टाइम हाई बना था उसके बाद से ही आ, मैंने एक यहाँ पे एक्सटेंशन खींचा था, फिबोनाची एक्सटेंशन, और आ, ये कोरोना बॉटम 2020 मार्च के बॉटम से लेकर के अक्टूबर 2021 के टॉप और उसके बाद फिर वापस जून 2022 के बॉटम के बेसिस पर ये एक्सटेंशन बना हुआ है और इसको आपने पहले भी देखा था। इसमें इंटरेस्टिंगली 61.8% रिट्रेसमेंट लगभग 22,000 के आसपास ही आ रहा है। तब मैंने भी कहा था, पूछा था आपसे कि क्या 22,000 पे जाके गाड़ी एक बार को रुकेगी, तो आपने कहा था शायद, अगर मुझे ठीक से याद है, कि 22,000 नहीं लेकिन हाँ 22,500 के आसपास ऐसा हो सकता है। तो क्या अब वही संकेत आपको फिर से देखने को मिल रहा है?
नहीं, ऐसी बात नहीं है। अभी मेरे पास कोई भी इंडिकेशन नहीं है कि मैं बोल दूं कि 22,000 पे ही रुक जाएगा। देखिए, जो फिबोनाची के रिट्रेसमेंट्स होते हैं ये हमारे टॉल गेट्स होते हैं, इस टॉल गेट्स पे वैल्यूएशन चलती है, लेकिन क्या वो टॉल टॉल गेट सैक्रोसेंट होते हैं, वो इन दी हाइंडसाइट आगे जाके ही बताया जा सकता है कि ऐसा है या नहीं, या ऐसा हुआ या नहीं हुआ।
जी।
लेकिन थियरी ये कहती है कि ऐसे मेजर टॉल गेट्स पे सावधान रहना चाहिए, बाकी और पैरामीटर्स के साथ। तो बाकी और पैरामीटर्स में मेन है कि मोमेंटम कितना स्लो डाउन हो रहा है। अगर हो रहा है तो 22,000 is a number of retracement, number for retracement. अब वो 200 पॉइंट ऊपर है कि 200 पॉइंट नीचे है, एग्जैक्ट है या 500 पॉइंट ऊपर है, it's a matter of time. लेकिन 22,000 एक देखने के लिए नंबर ज़रूर बनता है।
जी।
आ, और देखिए, काफ़ी अलग तरह के भी रिट्रेसमेंट बन सकते हैं जिसमें आपको डिफरेंट डिफरेंट नंबर भी मिल सकता है। लेकिन जब आप ब्लू स्काई में होते हैं तो जो राउंड नंबर रेसिस्टेंसेज होते हैं उनको ना नहीं किया जा सकता, उसको देखना पड़ता है।
जी, तो अभी आज आप तो और भी तमाम पैरामीटर आपने बता रखा है, 150 पैरामीटर्स आप देखते रहते हैं, तो उसके हिसाब से अगर टॉप स्ट्रक्चर की एक संभावना बनती है, वो अंदेशा दिमाग में रख करके चलना है, 22,000 का एक एक्सटेंशन जो है जहां से एक बार को रेजिस्टेंस मिल सकता है, ये संभावना भी दिख रही है, तो उसको फाइन ट्यून करते हुए अभी आपके जहन में कौन से नंबर्स आ रहे हैं जिनका हमें ऊपर ध्यान रखना है और जिनका नीचे ध्यान रखना है?
नंबर फाइव 22,500 के पहले मेरे पास कुछ है ही नहीं जिस पे मुझे बहुत ध्यान रखना है। मुझे दो ही चीज़ पे ध्यान रखना है।
जी।
पिछले हफ्ते भी आ,
तो मुझे ठीक याद था, आपने 22,500 पहले भी जो कहा था वो नंबर ठीक याद था मुझे।
हाँ बिल्कुल, आ, मुझे दो चीज़ पे ही ध्यान रखना है। जो अभी पिछले डिस्कशन में था सेम उस चीज़ को ध्यान रखना है, which is 21,500 और ऊपर में 21,500।
तो अब ये 22,000 से रिटर्न होगा या 22,200 से या 500 से या 700 से, टाइम will tell. लेकिन 21,500 के नीचे जब तक Nifty नहीं जाती है, आके ऊपर के सारे लेवल्स पॉसिबल हैं। रिस्क बहुत ज़्यादा है सिस्टम में, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन 21,500 अगर है तो मार्केट अभी भी ऊपर ही चलेगा, because पैसे आने की कमी फिलहाल दिख नहीं रही है। मैं मेजर पैरामीटर्स भी जो देख रहा था ग्लोबली, कोई नेगेटिव तो दिख ही नहीं रहा पैरामीटर, तो मुझे ये नहीं समझ में आ रहा कि मार्केट का स्ट्रक्चर टॉपिश क्यों दिखा रहा है। हो सकता है कुछ चीज़ें बदलती हैं वक्त के साथ, वो हो सकता है बदले, लेकिन चाहे वो डॉलर इंडेक्स पे बात कर लें, बिटकॉइन पे बात कर लें, ऑयल पे बात कर लें, यील्ड पे बात कर लें, किसी पे भी बात कर लें, मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स पे बात कर लें, हाई फ्रीक्वेंसी इंडिकेटर्स पे बात कर लें, ई वे बिल पे बात कर लें, कहीं पे भी कुछ भी नेगेटिव किसी पैरामीटर पे मुझे नहीं दिख रहा। लेकिन मार्केट का ऐसा स्ट्रक्चर होता है कि करेक्शन बिना बोले हुए स्नीक इन होता है, और इस स्ट्रक्चर में क-, कोशिश यही करनी चाहिए कि first line of defence define कर लेना चाहिए, बाकी जो ट्रेडर्स हैं अपना मोमेंटम राइट कर सकते
जी। ठीक है, तो फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस आज की तारीख में आपके हिसाब से इक्कीस पाँच सौ।
हैं। इक्कीस पाँच सौ, ई डब्ल्यू एस जिसको हम बोलते हैं, अर्ली, अर्ली वार्निंग सिग्नल है। लेकिन जो मैंने आपको बोला था 21,200, वो अभी भी डिसाइसिव लेवल बचा हुआ है।
जी।
21,200 के नीचे जब तक क्लोज नहीं होगा, Nifty क्लोज जब तक नहीं हो, डिसाइसिव ब्रेकडाउन नहीं।
जी, लेकिन जब आप इक्कीस दो सौ कह रहे हैं तो मेरी नज़र जा रही है ये आपके इक्कीस दिसंबर के बॉटम पे, और ये बॉटम तो आ रहा है लगभग आपका इक्कीस हज़ार पे।
वो सब बहुत सारे इंडिकेटर्स मिलेंगे राजीव जी, लेकिन अपने को ध्यान ये देना है कि ऐसे माहौल में मार्केट टूटता किस कारण से है। अभी तो रिजल्ट शुरू हो गया, हमारे पास कोई मेजर कारण नहीं है टूटने का, तो अगर मेजर रीजन निकल के नहीं आता है टूटने का, तो फिर देखना पड़ेगा अर्लीस्ट सपोर्ट लेवल हम कैसे निकाल सकते हैं और वहां से फिर डिसीजन लेना पड़ेगा।
जी।
इवेंट का जितना बड़ा इम्पैक्ट होगा उस हिसाब से हमें सपोर्ट लेवल डिफाइन करने होंगे कि कहाँ तक रिट्रेस कर सकता है मार्केट। लेकिन इतना जरूर है कि 21,200 के नीचे क्लोज होने के बाद ये सेल ऑन राइज का स्ट्रक्चर बन जाएगा, जब तक जहां भी टॉप नहीं निकल, टॉप है वो जब तक नहीं निकलता है, वो स्ट्रक्चर डिफाइन हो
ओके। जी। तो नीचे की तरफ इक्कीस पाँच सौ और इक्कीस दो सौ, इन दो लेवल्स को ध्यान रखना है और ऊपर की ओर बाईस पाँच सौ इस पे नज़र रखनी है। Nifty के लिए सार संक्षेप यही।
जाएगा। जी।
बिल्कुल, तो अब आ जाते हैं bank nifty पर, और bank nifty की कहानी क्या हो रही है? क्या यहाँ भी वैसा ही स्ट्रक्चर आपको टॉपिस जैसा दिख रहा है, या मैंने आपसे पूछा था कि क्या कुछ राउंडिंग टॉप जैसा दिख रहा है?
है, वो बात तो सही है, लेकिन Nifty बैंक भी कंसोलिडेशन में ही है। 47,000 के नीचे माइल्ड ब्रेकडाउन होगा 46,500 तक, लेकिन जब तक 46,500 के नीचे क्लोज देना शुरू नहीं करे, इसका भी कोई लार्जर करेक्शन शुरू नहीं हो सकता है। और मान लीजिए कि उसके बाद लार्जर करेक्शन शुरू हुआ और फिर डिसीजन हो गया कि फिफ्टी डी एम ए से सपोर्ट लेना है, तो वो भी 46,000 पे आ जाएगा। तो Nifty बैंक का जो स्ट्रक्चर है वो ये है कि करेक्टिव पैटर्न स्टार्ट हो चुका है, लेकिन मेजर ब्रेकडाउन मुझे नहीं लगता कि Nifty बैंक में होना चाहिए। फिफ्टी डी एम ए जहाँ पे भी उस दिन रहेगा उसके आसपास सपोर्ट इमर्ज होना चाहिए Nifty बैंक में, ऐसा मेरा अंदाजा है।
जी, अभी तो पूरे 46,000 पे है, लेकिन बहुत तेजी से बढ़ रहा है तो ये जल्दी ही आ जाएगा आपके 46,500 के पास।
Because यहाँ पे बहुत सारे डेटा पॉइंट्स हैं, बहुत सारे गैप्स हैं, बहुत सारे अदर इंडिकेटर्स हैं। कौन सा लगाएंगे वक्त पे बताएंगे। फिलहाल 46,500 को आप एक मार्कर मान के चलिए ब्रेकडाउन का, लेकिन Nifty के विपरीत Nifty bank sell on rise structure में ऑलरेडी जा चुका है। इंटेंसिफाई 46,500 के नीचे ही होगा, लेकिन अब जब तक आप Nifty बैंक को 48,500 के ऊपर क्लोज हुआ नहीं देखते हैं, तब तक इसमें रिन्यूड बाइंग या रिन्यूड बुल रन रिजम्पशन फिर से नहीं हो पाएगा, ऐसा मेरा अंदाजा है। रादर 46 and half and 48 and half की रेंज का कंसोलिडेशन पॉसिबल है इसमें।
जी, तो ये रही बात Nifty बैंक की।